नमस्कार friends, myself Dr. Shikha, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने चैनल होमोएओ Boon में। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम एक कॉस्मेटिक रिलेटेड प्रॉब्लम के बारे में बात करने जा रहे हैं। आज की वीडियो में हम बहुत ही कॉमन टॉपिक के बारे में डिस्कस करेंगे जो कि आपके सौंदर्य से संबंधित समस्या होती है। उस समस्या का नाम है dark circle या फिर आंखों के नीचे आने वाले काले घेरे, जिसको हम आम भाषा में काले घेरे कहते हैं। जिसको भी ये समस्या होती है उसको हमेशा अपने अंदर एक कॉन्फिडेंस लेवल लो होता हुआ दिखाई देता है, क्योंकि चेहरा हमारे बॉडी का एक ऐसा हिस्सा है, सबसे पहले हर किसी की नज़र हमारे चेहरे पर ही पड़ती है। और अगर हमारे चेहरे पर किसी भी तरह का निशान है या किसी भी तरह का पिगमेंटेशन है, डिसकलरेशन है, तो हर किसी की नज़र उस पर ही टिक के रह जाती है, जो कि हमें बहुत लो कॉन्फिडेंस फील कराती है। तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम यही जानेंगे कि ये काले घेरे या ये dark circle हमें क्यों आ जाते हैं, क्या-क्या कारण होते हैं dark circle होने का, क्यों ये इतनी आसानी से जाते नहीं हैं और हम ऐसा क्या करें कि हमारे डार्क सर्कल्स चले जाएं। तो फ्रेंड्स, चलिए वीडियो शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, पहली बार आए हैं या अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि आपको आगे आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन टाइम पर मिलते रहें, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसे ही सेहत और सौंदर्य से संबंधित वीडियो लेकर आती रहती हूँ। सबसे पहले हम जानते हैं कि dark circle यानी कि काले घेरे हमें क्यों आ जाते हैं। तो इसके पीछे बहुत सारे कारण होते हैं, चार पांच मेजर रीज़न होते हैं जिसकी वजह से हमें काले घेरे देखने को मिलते हैं अपनी आंखों के चारों तरफ। फ्रेंड्स, सबसे बड़ा और सबसे कॉमन रीज़न जो होता है आंखों के नीचे काले घेरे होने का, वो है स्लीप डिप्रिवेशन, यानी कि नींद कम आना, कम सोना। फ्रेंड्स, सबसे पहले जानते हैं कि हमारी जो नींद होती है वो नॉर्मली कितने घंटे की होनी चाहिए। फ्रेंड्स, एक स्वस्थ व्यक्ति लगभग सात से आठ घंटे की नींद सोता है और अगर इससे कम कोई इंसान सोता है तो उसको इस तरह की समस्या देखने को मिलती है। अगर आप दो से तीन घंटे या चार घंटे तक सोते हैं और बीच-बीच में आपकी नींद टूटती रहती है तो आपकी नींद डिस्टर्ब हो रही है। इस कंडीशन को हम इंसोम्निया कहते हैं, जिसे कि नींद न आने की बीमारी भी बोलते हैं आम भाषा में। तो ऐसी सिचुएशन में हर किसी को काले घेरे आने की समस्या बहुत कॉमन हो जाती है। फ्रेंड्स, नींद न आने की समस्या के भी बहुत सारे कारण होते हैं, तो इसके लिए मैंने एक सेपरेट वीडियो बनाया है आपके लिए। मैंने उस वीडियो में नींद न आने के क्या-क्या कारण होते हैं और उसकी बहुत ही अच्छी होम्योपैथिक मेडिसिन बताई हैं, साथ ही साथ कुछ ऐसे टिप्स भी बताए हैं जिससे आपको नेचुरली नींद आने लगेगी और बहुत अच्छी नींद आएगी। तो आप मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चेक कर सकते हैं और उस वीडियो को वॉच कर सकते हैं। फ्रेंड्स, दूसरा कारण होता है काले घेरे आने का जेनेटिक या हेरिडिटरी। अगर आपके माता या पिता में से किसी को ये समस्या है काले घेरे होने की, तो आपको भी ये समस्या हो सकती है, बट हर केस में ज़रूरी नहीं होता है, लेकिन कुछ केसेस में देखने को मिलता है। अगर आपकी जेनेटिक हिस्ट्री रही है काले घेरे होने की, आपके माता या पिता में से किसी को है, तो आपको भी ट्रांसफ़र हो सकते हैं। फ्रेंड्स, तीसरा कारण होता है एलर्जी। मान लीजिए अगर आप धूल मिट्टी के संपर्क में आने से एलर्जी है, आपको छींकें आने लगती हैं, या फिर अगर आपके आसपास किसी ने बहुत स्ट्रॉन्ग स्मेलिंग सब्सटेंस लगाया है या परफ्यूम लगाया है या किसी तरह का सेंट लगाया है या अगरबत्ती जलाई है या धुआं के संपर्क में अगर आप आए हैं, तो इस तरह की चीज़ों के संपर्क में आने से अगर आपको छींकें आने लगती हैं, नाक से पानी आने लगता है और सर दर्द होने लगता है, तो इस तरह की समस्या को हम एलर्जिक राइनाइटिस बोलते हैं। और साइनसाइटिस की कंडीशन में भी ये चेंज हो जाती है। तो अगर इस तरह की आपको नेज़ल एलर्जी है तो भी आपको आंखों के चारों तरफ काले घेरे आने की समस्या हो जाती है। चौथा बड़ा कारण है स्ट्रेस, यानी कि अगर आप बहुत ज़्यादा तनाव में रहते हैं, बहुत ज़्यादा चिंताग्रस्त रहते हैं, किसी भी चीज़ को लेके बहुत ज़्यादा सोचते रहते हैं पूरा दिन, तो भी आपको आंखों के नीचे काले घेरे आते हैं। फ्रेंड्स, पांचवा रीज़न होता है लंबी बीमारी। अगर आपको कोई भी ऐसी बीमारी है जो लंबे टाइम से चली आ रही है और उसके लिए आपको बहुत लंबे टाइम से मेडिसिन्स लेनी पड़ रही हैं, आप मेडिसिन्स पर चल रहे हैं काफ़ी लंबे टाइम से, तो इससे भी आपकी आंखों के नीचे डार्क सर्कल्स होने लगते हैं। अगला कारण होता है कॉस्मेटिक रिएक्शंस। अगर आपने कोई भी ऐसा प्रोडक्ट यूज़ कर लिया है, फीमेल्स के केस में अगर आपने ऐसा कोई प्रोडक्ट यूज़ कर लिया है जो एक्सपायर्ड हो चुका है, फिर आपकी आंखों के चारों तरफ की स्किन बहुत सेंसिटिव है प्रोडक्ट्स के लिए, मेकअप प्रोडक्ट्स के लिए, तो आपको इस तरह से, इस तरह की चीज़ों से काले घेरे आ सकते हैं। अगला कारण होता है एनीमिया। अगर आपको खून की कमी है शरीर में तो भी आपको आंखों के नीचे काले घेरे आ सकते हैं। फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट बात बताना चाहती हूँ। जब भी किसी को dark circle की समस्या होती है तो सबसे पहले लोग ये सोचते हैं कि अगर हम बहुत महंगी महंगी क्रीम्स का और जेल का यूज़ कर लेते हैं तो हमारे dark circles चले जाएंगे, लेकिन ऐसा नहीं होता है। जिसको भी डार्क सर्कल्स की समस्या हुई है उन लोगों में से बहुत लोगों ने ये चीज़ एक्सपीरियंस किया होगा कि अगर उनको ये प्रॉब्लम हो गई है तो अगर उन्होंने महंगी महंगी क्रीम्स का यूज़ किया भी है तो भी उनके डार्क सर्कल्स जाते नहीं हैं। क्योंकि फ्रेंड्स, इसका बहुत बड़ा रीज़न ये होता है, अगर किसी को डार्क सर्कल्स आ गए हैं तो ये डार्क सर्कल्स हमारी बॉडी की अंदरूनी किसी कमी की वजह से आते हैं। आपकी बॉडी में किसी तरह का इंटरनल चेंज आया है, उसकी वजह से आपको dark circle आए हैं। तो इंटरनली अगर आपने उस कॉज को ठीक नहीं किया है, उस कारण को ठीक नहीं किया है जिसकी वजह से आपको dark circle आए हैं, तो बाहरी तौर पर अगर आप किसी भी तरह की क्रीम का यूज़ करते हैं, किसी भी तरह का जेल का यूज़ करते हैं या लोशन का यूज़ करते हैं, तो वो आपको जाते हुए नहीं दिखेंगे। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको ये जानना होगा कि आपको ये डार्क सर्कल्स किस वजह से आए हैं। वो रीज़न जो मैंने आपको पीछे बताए हैं उनमें से भी बहुत सारे रीज़न्स हो सकते हैं। अगर आपकी नींद पूरी नहीं हो रही है तो पहले आप नींद पूरी लें।
अगर आप न्यूट्रिशियस फूड नहीं खा रहे हैं तो अपनी डाइट को पहले अच्छा करें। अगर आप पानी कम पीते हैं तो आपको पानी बढ़ाना होगा अपनी डाइट में। और अगर आप सारी रात जागते हैं किसी काम की वजह से, अगर आपको नाइट शिफ्ट में काम करना पड़ रहा है, इसकी वजह से भी आपकी स्लीप डिस्टर्ब होती है और आपकी जो स्लीपिंग साइकिल है वो डिस्टर्ब होती है। इसकी वजह से आपको डार्क सर्कल्स आने लगते हैं और जब तक आपका लाइफ रूटीन ठीक नहीं होगा तब तक ये डार्क सर्कल्स आपका पीछा नहीं छोड़ते हैं। फ्रेंड्स, मोटी मोटी बात यह है कि अगर आप डार्क सर्कल्स ठीक करना चाहते हैं तो आपको अपनी बॉडी में अंदरूनी और बाहरी दोनों तरह से काम करना पड़ेगा। तो वो मैंने आपको बता दिया है आपको किस तरह से अपनी बॉडी के ऊपर काम करना पड़ेगा। फ्रेंड्स, अब बात कर लेते हैं ट्रीटमेंट पार्ट की। अगर आपको डार्क सर्कल्स हैं तो आपको ऐसा क्या-क्या करना होगा कि आपके डार्क सर्कल्स धीरे-धीरे चले जाएं। तो सबसे पहली बात जो कि मैंने आपको पीछे भी बताया कि सबसे पहले हम बात कर लेते हैं इंटरनली। अगर आपकी नींद पूरी नहीं हो रही है तो सबसे पहले आप अपनी नींद पूरी लें, क्योंकि नींद पूरी ना होने का बहुत गहरा कनेक्शन होता है डार्क सर्कल्स के साथ। तो कम से कम आपकी नींद सात से आठ घंटे की होनी चाहिए। अगर आप ऐसा करते हैं तो आप देखेंगे कि आपके डार्क सर्कल्स धीरे-धीरे लाइट होने लगे हैं। फ्रेंड्स, दूसरा पॉइंट, अगर आप बहुत ज़्यादा स्ट्रेस लेते हैं तो आपको उस स्ट्रेस को कम करना होगा। तो स्ट्रेस को कम करने के लिए आप मेडिटेशन स्टार्ट कर दें। आप इसके अलावा एक्सरसाइज भी कर सकते हैं, जिससे कि आपका जो ब्रेन है वो स्ट्रेस कॉजिंग फैक्टर्स की तरफ ना जाके एक्सरसाइज में लगा रहे, मेडिटेशन में लगा रहे। तो अपने माइंड को डिस्ट्रैक्ट करना है, डाइवर्ट करना है जो भी चीज़ें आपको टेंशन देती हैं उससे। तो जब आप ऐसा करेंगे तो आपका माइंड इधर उधर भागने से बचेगा और जिससे आपका स्ट्रेस भी कम होगा और ऑटोमेटिकली आपके डार्क सर्कल्स भी लाइट होने लगेंगे। फ्रेंड्स, तीसरा पॉइंट जो कि बहुत कॉमन होता है, अगर आप एक्सपायर्ड मेकअप यूज़ कर रहे हैं तो उसको यूज़ करने से बचें। फ्रेंड्स, इसके बाद बात कर लेते हैं एक्सटर्नली आप क्या-क्या कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे कॉमन सी चीज़ मैं आपको बता रही हूँ जो हर किसी के घर में मिल जाता है। तो आपको सबसे पहले रोगन बादाम लेना है, डाबर का या किसी भी कंपनी का आप रोगन बादाम ले सकते हैं और उसको आपको चार से पाँच बूंदें अपनी फिंगर टिप्स पर लेनी है और रोज़ रात को सोने से पहले दो से तीन मिनट तक आप उसकी मसाज करें। अपनी आंखों के चारों तरफ हल्का हल्का मसाज करें, जिससे क्या होगा आपकी आंखों के चारों तरफ का ब्लड सर्कुलेशन अच्छा होगा और आपकी आंखों की चारों तरफ की जो स्किन है उसमें मॉइस्चर आएगा। आप देखेंगे कि इस चीज़ को फॉलो करने से आपके dark circle धीरे-धीरे कम हो रहे हैं। लेकिन आपको उससे पहले जो मैंने इंटरनली आपको जो बताया है करने के लिए वो आपको ज़रूर करना होगा। अगर आप एक्सटर्नली करेंगे तो आपको फ़ायदा नहीं होगा, आपको इंटरनली भी उसके लिए काम करना पड़ेगा। फ्रेंड्स, इसके बाद दूसरा जो मैं ट्रीटमेंट बता रही हूँ आपको वो एक होम्योपैथिक मेडिसिन है जिसका नाम है बर्बरिस एक्विफोलियम मदर टिंचर। ये मेडिसिन स्किन के केस में बहुत अच्छी मानी जाती है। अगर आपके चेहरे पर dark circle है या फिर पिगमेंटेशन है या काले निशान हैं जो कि बहुत टाइम से आपके चेहरे पर हैं, जा नहीं रहे हैं, तो इस सिचुएशन में इस मेडिसिन का यूज़ करना बहुत फ़ायदेमंद होता है। इसको आपको कैसे यूज़ करना है, आपको बर्बरिस एक्विफोलियम मदर टिंचर की 20 बूंदें लेनी है एक छोटे से बाउल में और इसी में आपको 10 बूंदें गुलाब जल की लेनी है और कॉटन बॉल की हेल्प से आपको अपने डार्क सर्कल्स पे लगाना है और सुबह आप इसको नॉर्मल पानी से वॉश कर सकते हैं।
आपको इस तरह की चीज़ों को फॉलो करना चाहिए और आपका ओवरऑल हेल्थ जब ठीक रहेगा, माइंड आपका रिलैक्स रहेगा तो आपको डार्क सर्कल्स की समस्या नहीं होगी। अगर हो भी जाती है तो आप वीडियो में बताई गई बातों को फॉलो करेंगे तो आपकी dark circle की समस्या बहुत जल्दी ठीक हो जाएगी। तो फ्रेंड्स, ज़रूर बताइएगा आपको आज का वीडियो कैसा लगा। अगर आपको मेरे वीडियोस अच्छे लगते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और इसको आगे भी ज़रूरतमंद लोगों तक शेयर ज़रूर करें। तो फ्रेंड्स, मैं आपको मिलती हूँ एक और बहुत अच्छे सेहत या सौंदर्य से जुड़े वीडियो के साथ। तब तक के लिए stay safe and stay healthy. Thank you so much for watching my video. Bye.